Hello my dear student, this is Sonu Kumar Pandey. Welcome to my YouTube channel maths magic with Sonu sir. आज मैं आप लोगों को एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूँ, profit and loss. तो आज मैं आप लोगों को बेसिक profit and loss का जो कंसेप्ट है उसकी चर्चा कर लूँगा। उसके बाद जो भी स्टैंडर्ड क्वेश्चन होते हैं हर टाइप के क्वेश्चन को वन बाई वन करके हम लोग कवर करेंगे, सो that हम लोग एग्जाम में बेहतर स्कोर कर सके। तो देखिए यहाँ पर मैं बात करना चाहूँगा, एकदम बेसिक से चलूँगा, मतलब जीरो टू एडवांस लेवल चलने का प्रयास है। जैसे देखिए क्या होता है, वैसे अभी एक दो क्वेश्चन आप देखेंगे तो आपको लगेगा ये मैं भी जानता हूँ, लेकिन आगे इसी चीज़ का जब अप्लीकेशन करना पड़ता है तो कठिनाई होती है। यानी आपको इसको अच्छे ढंग से समझना चाहिए। जैसे क्या होता है मैथ्स में मुख्य रूप से आपको क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए कि क्या फार्मूला है, उसके बाद आपको पता होना चाहिए फार्मूला कहाँ लगता है, और सबसे मुख्य बात यह होती है कि ये फार्मूला आखिर कैसे लगेगा, यानी how to apply the formula. तो ये चीज़ समझने के लिए आपको बेसिक कंसेप्चुअली स्ट्रांग होना पड़ेगा, और बेसिक जब कंसेप्चुअली आप स्ट्रांग होंगे तभी आप बड़े-बड़े क्वेश्चन में देख पाएंगे कि वो ये तो छोटा वाला बात यहाँ पे लग जा रहा है और क्वेश्चन बड़े ईजी से बन जा रहा है। इसलिए फोकस करें और देखें। क्वेश्चन आपका बेसिक रूप में ऐसे कहेगा कि एक वस्तु का क्रय मूल्य कह देगा पच्चीस सौ रुपये है, यदि इसे तीन हज़ार रुपया में बेचा जाए तो सिंपल एक क्वेश्चन होगा, कहेगा कि लाभ रुपये में बताएं, और एक आपसे कहेगा लाभ प्रतिशत बताएं। तो देखिए एक चीज़ याद रखेंगे, क्रय मूल्य से जब अधिक में आप बेचेंगे तो आपको लाभ होता है और क्रय मूल्य से कम में बेचेंगे तो आपको हानि होता है। तो यहाँ पच्चीस सौ का वस्तु तीन हज़ार रुपया में बेचा गया है, यानी हम लोगों को पाँच सौ रुपये का लाभ हुआ। अब कह रहे लाभ परसेंट बताएं, तो देखिए कभी भी लाभ या हानि परसेंट चेक किया जाता है क्रय मूल्य पर चेक किया जाता है, यानी लाभ हानि ऊपर रहेगा, क्रय मूल्य नीचे रहेगा, गुना हंड्रेड परसेंट, यानी परसेंटेज का वो एप्लीकेशन एक्स वाई का कितना प्रतिशत होगा तो एक्स बटा वाई गुने सौ प्रतिशत कर लेते हैं। यानी यहाँ पर कैसे अप्लाई करेंगे हम लोग, लाभ हानि ऊपर रहेगा, क्रय मूल्य नीचे रहेगा, गुना सौ, ठीक है। तो लाभ होगा तो लाभ परसेंट निकलेगा, हानि होगा तो हानि परसेंट निकलेगा। तो यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि लाभ हुआ है तो लाभ पाँच सौ का है, किस पर भाई, तो क्रय मूल्य पर। हमेशा याद रखिएगा, आगे क्वेश्चन हम लोगों को देखना होगा तो डिस्काउंट जो हम लोग पढ़ेंगे वहाँ अंकित मूल्य पर डिस्काउंट चेक होता है, यानी प्रतिशत में बदलना होगा तो, और लाभ हानि क्रय मूल्य पर चेक होता है। तो यहाँ केयर करें, पच्चीस सौ पर, यानी पाँच सौ बटा पच्चीस सौ गुने सौ परसेंट, यानी ये पाँच बार में कटा बीस पच्चीस सौ, यानी हम आंसर कितना कर सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहेगा कि एक वस्तु का क्रय मूल्य जो है पच्चीस सौ रुपये है, यदि इसे दो हज़ार रुपया में बेचा जाए तो कहेगा कि हानि बताएं और एक कह देगा हानि प्रतिशत बताएं। तो ध्यानपूर्वक देखिए, क्रय मूल्य से कम में बेचा है तो हानि हो जाएगा, यानी पच्चीस सौ का वस्तु दो हज़ार में बेचा है तो पाँच सौ का हानि हो जाएगा। और हानि परसेंट चेक करने के लिए हानि बटा क्रय मूल्य ही रहेगा, ऐसा नहीं कि छोटा वाला वैल्यू हानि में रहेगा नीचे, ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको हमेशा क्रय मूल्य नीचे रखना है, ऑलवेज भी रिमेंबर दैट। तो पाँच सौ गुने पच्चीस सौ, पाँच सौ बटा पच्चीस सौ गुने हंड्रेड परसेंट, यानी ये पाँच बार में कट गया, यानी यहाँ पर आप देख रहे हैं बीस परसेंट हानि होगा। यानी वैल्यू से मतलब नहीं है, कम में बेचेगा तो हानि होगा, अगर अधिक में बेचेगा तो लाभ होगा। इसको हम लोग दूसरे ढंग से भी क्वेश्चन देख सकते हैं। जैसे एक दूसरा क्वेश्चन इस पर देख लीजिए, यानी कह दिया कि तीन हज़ार वस्तु का क्रय मूल्य है और इसे आपको बेच रहा है पच्चीस सौ में, तो बताइए हानि या हानि प्रतिशत। तो यहाँ देखिए पाँच सौ हानि हो गया, हानि प्रतिशत आपको चेक करना है तो पाँच सौ बटा तीन हज़ार गुने सौ परसेंट, तो देख सकते हैं ये छः बार में कटेगा, दो तीन छः, पचास दूनी सौ, यानी पचास बटा तीन परसेंट, यानी सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट होगा। यानी इस तरीके से बहुत से क्वेश्चन अगर आपको देगा तो क्वेश्चन आप आसानी से बना सकते हैं। तो ये हमने क्या सीखा कि यदि आपको क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य दिया हुआ हो, लाभ पूछे या लाभ परसेंट पूछे या हानि पूछे या हानि परसेंट पूछे, इसी क्वेश्चन को क्रय मूल्य विक्रय मूल्य आपको अनुपात में देकर भी लाभ हानि परसेंट पूछता है, तो क्या देगा, कैसे देगा, पहले टाइप को मैं क्लियर कर रहा हूँ। तो देखिए ऐसा दे सकता है, एक वस्तु के क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अनुपात चार अनुपात पाँच है, तो कहेगा कि लाभ या हानि प्रतिशत बताए। क्वेश्चन में कहेगा लाभ या हानि प्रतिशत बताए, यानी आपको जज करना होगा कि लाभ हो रहा है तो लाभ परसेंट, हानि हो रहा है तो हानि परसेंट। तो देखिए चार का वस्तु रुपये का वस्तु पाँच रुपये में बेचा तो एक रुपये का लाभ हुआ, लाभ हुआ किस पर भाई, तो क्रय मूल्य पर, यानी क्रय मूल्य चार है, यानी एक बटा चार गुने सौ। चूंकि लाभ हुआ है तो ये लाभ परसेंट होगा, यानी ये हो जाएगा पच्चीस चौका सौ, यानी ट्वेंटी फाइव परसेंट। चलिए क्वेश्चन ऐसे देखते हैं, दो चार क्वेश्चन इस पर देखेंगे क्योंकि इसमें थोड़ा सा बदलाव भी करता है। कहेगा एक वस्तु के क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अनुपात सात अनुपात छः है, तो आप लाभ या हानि परसेंट बताएं। तो सात का सामान छः में बेचा है, यानी सात रुपये में खरीद के छः रुपये में बेचा तो एक रुपये का हानि हुआ, एक बट्टा क्रय मूल्य नीचे रह गया, यानी एक बट्टा सात गुने सौ परसेंट। यहाँ चूंकि हानि हो रहा है तो ये जो वैल्यू आएगा हानि परसेंट होगा, यानी सौ बट्टा सात परसेंट, यानी चौदह सते अंठानवे दो, चौदह पूर्णांक दो बटा सात परसेंट। अब देखिए अनुपात वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा वो गेम खेलता है, एक क्या करेगा कि ऐसे बोलेगा कि यहाँ पर हम लोग क्या होता है कि क्वेश्चन बनाते बनाते हैबिचुएटेड बहुत से बच्चे हो जाते हैं, कि पहले वाला नीचे रख रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। क्रय मूल्य कहीं भी होगा क्वेश्चन में क्रय मूल्य नीचे रहेगा। अतः कितना बार क्वेश्चन ऐसे देता है, कहेगा एक वस्तु के विक्रय मूल्य तथा क्रय मूल्य का अनुपात छः अनुपात पाँच है, तो लाभ या हानि परसेंट बताएं। तो देखिए क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का अनुपात दिया है और एग्जाम में क्विक मोड में आपको दिखाई नहीं पड़ता है, आप सोच नहीं पाते हैं। विक्रय मूल्य छः है, क्रय मूल्य पाँच है, तो पाँच का रुपया में खरीद के छः रुपया में बेचा, एक रुपये का लाभ हो गया, लाभ हो गया एक बटा, हमेशा क्रय मूल्य नीचे रहता है, एक बटा पाँच गुना सौ परसेंट, ये बीस परसेंट हुआ। चूँकि अधिक में बेचा है तो क्या हो जाएगा, आपको लाभ हो जाएगा। इसी क्वेश्चन को अदर फॉर्म में भी देगा, जैसे कहेगा एक वस्तु के विक्रय मूल्य तथा क्रय मूल्य का जो अनुपात है वह आपका छः अनुपात आठ है, या छः अनुपात कर दीजिए आपका सात है, तो लाभ या हानि परसेंट बताएं। तो सात का वस्तु छः में बेचा, एक का क्या हो गया, हानि हो गया, एक का हानि हो गया। हमेशा किस पर चेक होता है लाभ या हानि, क्रय मूल्य पर, यानी एक बटा सात गुने सौ परसेंट, यानी ये चौदह पूर्णांक दो बटा सात परसेंट। अब सवाल है ऑप्शन में दे देगा चौदह पूर्णांक दो बटा सात परसेंट लाभ, चौदह पूर्णांक दो बटा सात परसेंट हानि, यानी अब केयर करेंगे सात में खरीद के छः में बेचे हैं, यानी हमको क्या हो गया है, हानि हुआ है, यानी ये हानि होगा। चलिए इसी क्वेश्चन को अनुपात वाले को एक दूसरे ढंग से कैसे देता है, जैसे कहेगा एक वस्तु का जो क्रय मूल्य है, एक वस्तु का क्रय मूल्य जो है विक्रय मूल्य का चार बटा पाँच गुना है। देखिए कहेगा एक वस्तु का क्रय मूल्य जो है विक्रय मूल्य का चार बटा पाँच गुना है, तो लाभ या हानि परसेंट बताएं। तो क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य का चार बटा पाँच, यहाँ से देखिए क्रय मूल्य बटा विक्रय मूल्य ये क्या हो गया चार बटा पाँच, यानी चार रुपया में खरीदे हैं पाँच रुपया में बेचे हैं, यानी आपको लाभ हो रहा है एक रुपये का, क्रय मूल्य नीचे रहेगा गुना सौ परसेंट, ये पच्चीस चौका सौ, यानी चार का रुपया में खरीद के पाँच में बेचा है तो ये क्या हो गया, लाभ हो गया। इसी में एक दो क्वेश्चन और देखते हैं, फिर अगले टाइप पर बेसिक में ही बढ़ेंगे हम लोग। ऐसे कहेगा आपको कि एक वस्तु का क्रय मूल्य जो है विक्रय मूल्य का सात बटा छः है, यानी यहाँ से क्रय मूल्य बटा विक्रय मूल्य जो हो गया यह सात बटा छः हो गया, यानी सात रुपया का वस्तु छः रुपया में बेचा। तो आप देख सकते हैं एक रुपया का क्या हो रहा है, आपको हानि हो रहा है, यानी एक बटा सात गुने सौ परसेंट। देखिए वो वैल्यू अलग अलग देगा, यहाँ पर मैं आपको निकाल दिया चौदह पूर्णांक दो बटा सात परसेंट। चूँकि आपने कम में बेचा है अतः यह क्या होगा, हानि होगा। देखिए इसको एक और दूसरे ढंग से कैसे देगा, कहेगा एक वस्तु का, ऐसे भी कर सकता है, एक वस्तु का विक्रय मूल्य जो है वो क्रय मूल्य का आठ बटा नौ है, एक वस्तु का विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का आठ बटा नौ है तो ऐसे लिखेंगे। अगर यही कहता क्रय मूल्य जो है वो विक्रय मूल्य का आठ बटा नौ है तो ऐसे लिखेंगे। यानी how to understand the question, यानी देखिए कोई भी मैथ्स वगैरह बनाना है तो आपको firstly properly read the question and get message from the question, what is the given in the question, what you we have to find out in the question. उसके बाद आप क्या करें, कोरिलेट करें और जो भी आपके पास नॉलेज है उसके अनुसार प्रोसीड करें। तो यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ क्वेश्चन है विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का आठ बटा नौ है, यानी विक्रय मूल्य बटा क्रय मूल्य जो हो जाएगा वो आठ बटा नौ हो जाएगा। यानी आठ रुपया विक्रय मूल्य है, नौ रुपया क्रय मूल्य है, यानी नौ रुपया का सामान आठ रुपया में बेचा है, यानी एक का क्या हो गया, उसको हानि हो गया। हमेशा लाभ हानि परसेंट चेक करना होगा तो क्रय मूल्य नीचे रहता है, यानी एक बटा नौ गुने सौ परसेंट, यानी ये ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ परसेंट क्या होगा, तो हानि होगा। ऑप्शन में लाभ भी दिया रहता है, थोड़ा भी मिस्टेक करेंगे तो आप एक नंबर गंवा कर वहाँ आ जाएंगे। चलिए इसी का एक और अदर फॉर्मेट क्या करेगा, कहेगा कि एक वस्तु का क्रय मूल्य जो है विक्रय मूल्य का दो पूर्णांक तीन बटा चार है। क्या कर देगा आपसे, कह देगा एक वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का दो पूर्णांक तीन बटा चार है, तो ऐसे लिख देंगे, यानी क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य का चार दूनी आठ तीन ग्यारह बटा चार, यानी यहाँ से आ गया क्रय मूल्य बटा विक्रय मूल्य ग्यारह बटा चार, यानी ग्यारह रुपया का वस्तु चार रुपया में बेचा तो हानि हो गया कितने का भाई, तो सात का हानि हो गया है आपको। किस पर लाभ हानि परसेंट चेक होता है, तो क्रय मूल्य पर, यानी सात बटा ग्यारह गुने सौ परसेंट, यानी हो जाएगा सात सौ बटा ग्यारह परसेंट। चूँकि देखिए आपको यहाँ पर क्या हो रहा है, हानि हो रहा है, तो हानि लिखेंगे। अब इसको पूर्णांक में बदल सकते हैं, तो आप देख सकते हैं ग्यारह छः छियासठ, तो चालीस बचा, तो ग्यारह तिहाई तैंतीस, दशमलव आ जाएगा क्योंकि सात हो रहा है तो सत्तर, तो फिर ग्यारह छः छियासठ, लगभग तिरसठ दशमलव छः प्रतिशत, या पूर्णांक में बदलना हो तो पूर्णांक में भी आप बदल सकते हैं। चलिए अब दूसरे टाइप की तरफ बढ़ते हैं। कहेगा कि एक वस्तु का क्रय मूल्य छः हजार रुपये है, यदि इसे, टाइप दूसरा हो गया है, यदि इसे चालीस प्रतिशत लाभ पर बेचा जाए तो दो बात पूछ सकता है। एक कह देगा लाभ रुपये में बताएं, परसेंट में लाभ दिया है, लाभ रुपये में बताएं, और एक कह देगा विक्रय मूल्य बताएं। हानि देकर भी क्वेश्चन में आपसे बात करेगा, यानी अब की बार जो हम लोग टाइप पढ़ रहे हैं वह पढ़ रहे हैं क्रय मूल्य गिवन होगा, लाभ या हानि परसेंट गिवन होगा, हम लोगों से लाभ या हानि रुपया में पूछेगा या विक्रय मूल्य पूछेगा। तो चलिए हम लोग इसको देखते हैं। अगर ये लाभ पूछा है तो डायरेक्ट देखिए एक तरीका क्या होता है, कि छः हज़ार गुने चालीस परसेंट, तो चालीस बटा सौ करके ऐसे काट के निकाल लेंगे। वैसे जुबानी भी हम लोग निकाल सकते थे, छः हज़ार का दस परसेंट छः सौ, छः सौ चालीस परसेंट चाहिए, यानी चार गुना करना है तो छः चौका चौबीस सौ आंसर हो गया। अब देखिए विक्रय मूल्य का एक तरीका हुआ कि लाभ हुआ है तो क्रय मूल्य में आप लाभ को जोड़ दें, यानी छः हज़ार में आप चौबीस सौ जोड़ दें तो ये आपका कितना हो गया चौरासी सौ। लेकिन हर बार वो तो क्वेश्चन में कहेगा नहीं कि लाभो निकालिए और विक्रय मूल्य भी निकालिए, बहुत बार तो आपसे वो डायरेक्ट कहेगा विक्रय मूल्य निकालिए। तो आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं, यानी बिना इस स्टेप का आप क्वेश्चन कैसे बना सकते हैं मैं आपको दिखा रहा हूँ। कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट, तो ये छः हज़ार का वस्तु है, चालीस परसेंट लाभ लिया यानी एक सौ चालीस परसेंट में बेचा। किसका एक सौ चालीस परसेंट? तो इस क्रय मूल्य का एक सौ चालीस परसेंट, यानी डायरेक्ट एक सौ चालीस बटा सौ कर देंगे। देखिए दो जीरो से दो जीरो कटा, छः चौका चौदह छः चौरासी, यानी देख सकते हैं चौरासी सौ, यानी ये डायरेक्ट आपका हो गया। यानी यहाँ पर फोकस करेंगे, ये क्रय मूल्य का इतना परसेंट कैसे निकाला, लाभ होगा तो सौ में उतना जोड़ के निकालिएगा, हानि होगा तो सौ में उतना घटा के निकालिएगा, आपका क्वेश्चन बन जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हानि वाला कह देगा एक वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो आठ हज़ार है, इसको कहेगा कि तीस परसेंट के हानि पर बेचे हैं, तो हम लोगों से पूछ देगा कि आप बताइए कि हानि रुपया में कितना हुआ, और एक दूसरा बात पूछ देगा कि विक्रय मूल्य बता दें। तो देखिए जुबानी बन जाएगा, आठ हज़ार का तीस परसेंट यानी अड़तीस का चौबीस सौ, यानी डायरेक्ट हो गया। या मन करे तो आठ हज़ार गुने तीस बटा सौ करके निकालिए। अब देखिए विक्रय मूल्य तो आठ हज़ार का एक सौ तीस परसेंट चाहिए, यानी आठ हज़ार गुने हानि हुआ है, सॉरी फॉर दैट, हानि हुआ है तो घटाएंगे तो सौ में से तीस गया क्या, सत्तर बटा सौ। अगर लाभ हुआ होता तो एक सौ तीस बटा सौ करते, दो जीरो से दो जीरो कटा, आठ सत्ते छप्पन, दो शून्य आ जाएगा, यानी छप्पन सौ रुपया आपका क्या हुआ, विक्रय मूल्य हुआ। तो कोई भी वैल्यू होगा तो क्या कंसेप्ट में लेके चल रहा हूँ, उस कंसेप्ट के अकॉर्डिंग कोई भी क्वेश्चन होगा। और मैथ्स पढ़ रहे हैं तो फ्रैक्शन कैलकुलेशन में जब भी आएगा तो उसे भागेंगे नहीं आप, लेकिन प्रोसीडिंग आपका यही रहेगा। चलिए अगले टाइप को देखते हैं। अगले टाइप में क्वेश्चन कहेगा, यानी अब की बार देखिए हम लोगों ने पढ़ा अभी जो कि क्रय मूल्य देगा, लाभ हानि परसेंट देगा, विक्रय मूल्य पूछेगा या रुपया में लाभ हानि पूछेगा। अब की बार जो टाइप है बाबू विक्रय मूल्य देगा और आपको लाभ परसेंट या हानि परसेंट देगा। अब की बार हम लोगों से कहेगा क्रय मूल्य बता दीजिए। इसी में एक स्टेप का क्वेश्चन हो गया, एक मिक्स क्वेश्चन देगा, उसमें यह क्रय मूल्य पूछ रहा है ना, तो एक और डेटा उसमें ऐड करके डायरेक्ट कहेगा नया विक्रय मूल्य बता दीजिए, यानी एक डेटा वो ऐड करेगा। कैसे ऐड करेगा, क्या क्वेश्चन होता है, मैं आपको तुरंत उदाहरण के तौर पर समझा रहा हूं। तो चलिए देखते हैं। कहेगा लाभ हानि दोनों करके चल सकता है। कहेगा एक वस्तु को 720 रुपया में बेचने पर 20% का लाभ होता है, तो कहेगा क्रय मूल्य बताएं। तो देखिए यहाँ एक कंसेप्ट लगेगा, विक्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य बराबर क्रय मूल्य, ए बराबर ए, बी बराबर बी, यानी प्रतिशत वाला वैल्यू एक तरफ और विक्रय मूल्य एक तरफ, यानी कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, यानी क्रय मूल्य भी अपने आप में हंड्रेड परसेंट है। अब देखिए कैसे चलेंगे, तो ये बेचा है सात सौ बीस में, लाभ लेकर बीस परसेंट, तो ये तो क्रय मूल्य पूछा है। चलिए सॉल्यूशन जब करेंगे हम तो कहेंगे लाभ लेके बीस परसेंट में बेचा है, यानी एक सौ बीस परसेंट में बेचा है, और आप क्वेश्चन कह रहा है सात सौ बीस में बेचा है, यानी दोनों बात तो बराबर होना चाहिए क्योंकि दोनों ही विक्रय मूल्य है। तो यहाँ से एक परसेंट हो जाएगा सात सौ बीस बटा एक सौ बीस, ये एक परसेंट हुआ। आपसे क्या पूछा है कि क्रय मूल्य बता दीजिए, और क्रय मूल्य अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, यानी डायरेक्ट आप क्या करेंगे सौ से गुना कर देंगे तो ये क्रय मूल्य मिल जाएगा। तो बारह छक बहत्तर, यानी ये छः सौ हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन कहेगा हम लोगों से कि एक वस्तु को चौबीस सौ रुपया में बेचने पर बीस प्रतिशत का लाभ होता है, बीस प्रतिशत का लाभ होता है। तो देखिए विक्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य पूछेगा कि बता दीजिए, तो कहेंगे एक सौ बीस परसेंट बराबर चौबीस सौ, तो एक परसेंट बराबर चौबीस सौ बटा एक सौ बीस। क्रय मूल्य पूछा इसलिए डायरेक्ट सौ से गुना करेंगे तो क्रय मूल्य मिल जाएगा। ये दो बार में कटा यानी बीस, बीस गुने सौ क्या हो जाएगा, दो हज़ार रुपया आपका क्रय मूल्य आंसर हो जाएगा। चलिए हानि वाला भी क्वेश्चन देगा, जैसे कह देगा एक वस्तु को चार सौ बीस रुपया में बेचने पर तीस प्रतिशत की हानि होती है, तो कहेगा कि क्रय मूल्य बताएं। तो बताइए ये क्रय मूल्य पूछा है, ये एक टाइप का क्वेश्चन दे रहा है, तो हाउ टू प्रोसीड। जैसे देखिए इसमें क्या होता है, क्वेश्चन को पहचानना बहुत ही जरूरी है कि किस टाइप का क्वेश्चन है। जैसे हम लोगों को रिलेशन की समझ कैसे होती है, ये फादर है, अंकल है, मामा है, तो वो समझ होती है, उसी के अकॉर्डिंग आप वहाँ पर बिहेव करते हैं। उसी तरीके से क्वेश्चन में भी आपको टाइप वाइज समझ होना चाहिए कि किस क्वेश्चन में क्या मांग रहा है और कैसे हम लोग को प्रोसीड करना है। तो चलिए यहाँ देखते हैं, यहाँ पर तीस परसेंट हानि यानी सत्तर परसेंट में बेचा, ये कह रहा है चार सौ बीस में बेचा, यानी दोनों बात विक्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य जाएगा, यानी चार सौ बीस बटा सत्तर गुने सौ, यानी सात छक बयालीस, ये छः सौ हो जाएगा आंसर। देखिए इसी क्वेश्चन को कैसे प्रोसीड करेगा, यानी नया विक्रय मूल्य कैसे पूछेगा, मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे क्वेश्चन में कहेगा एक वस्तु को सात सौ बीस रुपया में बेचने पर बीस प्रतिशत का नुकसान होता है, यदि इसे बीस प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता तो वस्तु का नया विक्रय मूल्य बताएं। यानी नया ख्वाहिश इसका है बीस परसेंट लाभ पर बेचा जाता, शर्त दे रहा है बीस परसेंट लाभ पर बेचा जाता तो क्या होता। ये तो कह रहा है कि ऐसा किया सात सौ बीस में बेचा तो मुझे बीस परसेंट की हानि हो गई, लेकिन उसका है कि अगर मैंने बीस परसेंट लाभ पर बेचा होता तो आप हमको बताइए क्या होता। तो बिना क्रय मूल्य निकाले काम तो चलेगा नहीं। तो देखिए यहाँ कैसे कोरिलेशन चलेंगे, यहाँ बीस परसेंट हानि पर बेचा है यानी अस्सी परसेंट में बेचा है, यही कह रहे सात सौ बीस में बेचा है, यानी विक्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य वाला कंसेप्ट से चलेंगे तो सात सौ बीस बटा अस्सी एक परसेंट का वैल्यू हुआ। यहाँ फोकस करिए, अगर सौ से गुना कर दे तो क्रय मूल्य मिल जाएगा। तो क्रय मूल्य तो पूछा नहीं आपसे, डायरेक्ट विक्रय मूल्य पूछा है। तो ऐसा करिए कि एक परसेंट का वैल्यू है इसमें, जिससे गुना करिएगा उसका मान मिल जाएगा। तो इसकी नई ख्वाहिश थी क्या कि बीस परसेंट लाभ होना चाहिए, तो सौ क्रय मूल्य अपने आप में होता है, बीस परसेंट लाभ चाहिए यानी एक सौ बीस परसेंट चाहता था वो, यानी डायरेक्ट यहाँ क्या कर दीजिए, एक सौ बीस से गुना कर दीजिए, तो ये आपको नया selling price मिल जाएगा। ये आठ नवा बहत्तर, तो आठ नवा बहत्तर हो गया, अब बारह नवा एक सौ आठ यानी एक हज़ार अस्सी ये आपको हुआ। इस पर एक दो टाइप का एक दो और क्वेश्चन देखेंगे ताकि बेहतर ढंग से आप समझ जाएं। जैसे कहेगा एक वस्तु को चार सौ बीस रुपया में बेचने पर तीस प्रतिशत की हानि होती है, यदि इस पर चालीस प्रतिशत का मुनाफा चाहिए तो कितना में बेचे, यानी नयका विक्रय मूल्य आपसे पूछ रहा है कि बेचा होता तो बताइए क्या होता। तो यहाँ करेंगे सत्तर परसेंट बराबर चार सौ बीस, तो एक परसेंट बराबर चार सौ बीस बटा सत्तर, सौ से गुना करें तो क्रय मूल्य मिल जाएगा। लेकिन क्या जरूरत है क्रय मूल्य निकाल के फिर लाभ निकालने का, डायरेक्ट यहाँ बना दीजिए। नया ख्वाहिश क्या है, चालीस परसेंट लाभ चाहिए, तो डायरेक्ट किससे गुना कर दें, एक सौ चालीस से, तो सत्तर दूनी एक सौ चालीस, चार सौ बीस दूनी आठ सौ चालीस, ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो देख सकते हैं क्रय मूल्य कहता तो सौ से गुना करके निकाल देते, ये क्वेश्चन इसमें देगा लाभ या हानि परसेंट पूछ देगा। जैसे कि यहाँ कह रहा था ना कि लाभ चालीस परसेंट चाहिए, तो यहाँ कहेगा कि एक वस्तु को चार सौ बीस रुपया में बेचने पर तीस प्रतिशत की हानि होती है, यदि इस वस्तु को छः सौ रुपया में बेचे तो नया लाभ या हानि परसेंट बताएं, या आठ सौ में बेचे तो लाभ या हानि परसेंट बताएं। तो चलिए इस टाइप का दो क्वेश्चन देखते हैं, बेसिक क्वेश्चन आपका कमांड हो जाएगा। देखिए कहेगा कि एक वस्तु को, देखिए डेटा सेम इसलिए मैं रख रहा हूं बार बार ताकि कंसेप्ट आप सीख जाएंगे तो कैलकुलेशन अंकों का तो करना पड़ेगा, वो चाहे जो अंक दे दे, लेकिन कंसेप्ट एकदम बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। कहेगा चार सौ बीस रुपया में बेचने पर तीस प्रतिशत की हानि होती है, यदि इसे छः सौ रुपया में बेचा गया होता, छः सौ रुपया में बेचा गया होता तो लाभ या हानि प्रतिशत बताएं। तो चलो क्रय मूल्य निकालोगे तब ना पता चलेगा कि लाभ हो रहा है कि हानि हो रहा है। तो देखिए ये दिया हुआ है तो क्रय मूल्य कैसे निकलेगा, तीस परसेंट हानि है तो सत्तर परसेंट में बेचा है, क्वेश्चन कह रहा है चार सौ बीस में बेचा, तो चार सौ बीस बटा सत्तर गुने सौ जो करेंगे तो ये तो आपका क्रय मूल्य हो गया सात छक बयालीस, यानी क्रय मूल्य आया छः सौ। और देखिए क्वेश्चन कह रहा था छः सौ में बेचना है, तो अब बताइए क्रय मूल्य भी छः सौ, विक्रय मूल्य भी छः सौ, तो जीरो परसेंट का लाभ या हानि कुछ भी कह सकते हैं। मान लीजिए इसी क्वेश्चन पर अगर कहता कि हम नौ सौ में बेचना चाहते हैं तो लाभ या हानि बताइए, तो कैसे बन जाएगा, छः सौ का वस्तु नौ सौ में बेच रहे हैं तो तीन सौ का फायदा, लाभ या हानि परसेंट किस पर चेक होता है, ऑलवेज क्रय मूल्य पर, यानी तीन सौ बटा छः सौ गुने सौ, दो हो गया, ये पचास परसेंट हो गया। लाभ का है कि हानि का है, तो देखिए 600 का वस्तु 900 में बेचा है तो आपको लाभ कहना होगा। उम्मीद मैं करता हूं कि बेसिक कंसेप्ट आप बहुत अच्छे ढंग से यहाँ पर सीख गए हैं। अगला जो भी टाइप है मैं बहुत अच्छे ढंग से आपको पढ़ा दूंगा, एकदम profit and loss आपका बहुत अच्छा हो जाएगा। वो चाहे सीजीएल लेवल तक का मेंस का क्वेश्चन हो, आपको बनाने में दिक्कत नहीं होगा। अगर वीडियोज आपको अच्छा लग रहा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और अधिक से अधिक विद्यार्थियों तक इस बात को पहुंचाइए ताकि उनका पठन पाठन बेहतर हो सके और वो अपने भविष्य को बेहतर बना सके। इसमें मेरा हमेशा सहयोग है और सहयोग रहेगा। Thanks for watching.